शुरू करते हैं और सही से पढ़ना है क्वेश्चन और आंसर देना है। देखो बेटा, डायरेक्शन 11 टू 14, 11, 12, 13, 14, चार question. Pie chart given here shows expenditure obtained by a family on various item and their saving which amount 8000 rupees. Saving 8000, saving कितना है बेटा हमारा? 60 डिग्री है। सेविंग हमारा दिया है, बचत दी है बेटा हमें 60 डिग्री, किसके बराबर दी है? 8000 रुपए के बराबर। बचत बेटा हमें 8000 रुपए के बराबर दी है। यहां से आप एक रेस, एक डिग्री की वैल्यू भी निकाल सकते हो। यहां से जब आप एक डिग्री की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा? आठ हजार बट्टे साठ, यानी कि चार सौ बट्टे तीन, चार सौ बट्टे तीन रुपए। आप ये भी कर सकते हो, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट बात बेटा मैं आपको बता दूं, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि हमें साठ डिग्री की वैल्यू आठ हजार रुपए दे रखी है, तो अब इस सिक्सटी डिग्री को ही हम बेस मान के काम करेंगे। बस आपको ध्यान रखना है कि एक डिग्री की वैल्यू चार सौ बट्टे तीन रुपए के बराबर है, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है साथ साथ कि साठ डिग्री की वैल्यू आठ हजार रुपए के बराबर है। बेटा सभी बेटा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सभी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। बचत कितनी दी है हमें? आठ हजार, और बचत कितनी है? सेविंग साठ परसेंट, सॉरी साठ डिग्री, साठ डिग्री की वैल्यू आठ हजार रुपए के बराबर है, तो एक डिग्री की वैल्यू आठ हजार बट्टे चार, चार सौ बट्टे तीन, दोनों बातें याद रखनी है। पर आपको ज्यादा ध्यान क्या रखना है कि साठ डिग्री की वैल्यू आठ हजार रुपए के बराबर है, साठ डिग्री की वैल्यू बेटा आठ हजार रुपए के बराबर है। देखो बेटा पहला क्वेश्चन, शिक्षा पर कितना व्यय हुआ? शिक्षा कहाँ है? एजुकेशन, शिक्षा कितना है? तीस परसेंट, सॉरी तीस डिग्री, तीस डिग्री। आपको पता है कि साठ डिग्री किसके बराबर है? आठ हजार रुपए के बराबर है। साठ डिग्री किसके बराबर है? आठ हजार रुपए के बराबर। तो बेटा तीस डिग्री किसके बराबर? इसका आधा हो गया, तो बस इसका भी आधा कर दो। चार का आधा आठ का आधा कितना हो जाएगा? चार हजार, चार हजार रुपया, यानी कि सी ऑप्शन इज राइट। हमने क्या बोला बेटा? साठ डिग्री की वैल्यू हमें पिछले पीछे दे रखी है हमें आठ हजार रुपए। तो बेटा हमें पूछा एजुकेशन पर कितना खर्च हुआ, एजुकेशन शिक्षा पर तीस डिग्री, तो तीस डिग्री साठ का आधा है तो चार आठ हजार का आधा कितना होगा? चार हजार। कितना आंसर हुआ बेटा? चार हजार। बोलो clear? Ojaswi, Rakesh, Ojaswi clear, Pradeep clear, Sanjana clear, Shubham Baliyan clear. बेटा लाइक भी करना पड़ेगा, कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी। अच्छा पेपर चल रहा है, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, all the best Shubham, all the best बेटा। अच्छा क्वेश्चन बैक कर लें, बिल्कुल बिल्कुल शिखर, क्वेश्चन बैक कर लेते हैं, no problem. Ruchi Nishad good afternoon, Parvez Khan good afternoon. देखो बेटा पीछे क्वेश्चन कर लिया, The pie chart given the show expenditure obtained by a family on various items and their saving, saving which amount 8000 rupees in a month. Study the pie chart and answer the question based on pie chart. ये देखो एजुकेशन सेविंग कितना है, 60 डिग्री, 60 डिग्री, ये किसके बराबर दिया है, 8000 रुपए के बराबर। 60 डिग्री की वैल्यू 8000 रुपए के बराबर है, एक डिग्री की वैल्यू आठ हजार बट्टे साठ, चार सौ बट्टे तीन के बराबर होगी। मेनली आपको क्या ध्यान रखना है कि 60 डिग्री की वैल्यू 8000 रुपए के बराबर है बेटा। अब हमें पता है शिक्षा पर कितना खर्च किया गया, शिक्षा कितना है बेटा, 30 डिग्री, यानी कि 60 डिग्री की वैल्यू 8000 रुपए के बराबर है, तो 30 डिग्री की वैल्यू किसके बराबर, ये इसका आधा हो गया, तो इसका आधा कितना हो गया, 4000। बोलो बेटा क्लियर, जिसने पूछा था क्लियर। अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे। अगला, भोजन तथा बचत पर किए गए खर्चों का अनुपात। भोजन तथा बचत, भोजन कितना है देखेंगे, फूड 120, बचत कितनी है, सेविंग 60 डिग्री, ये 120 डिग्री है, ये 60 डिग्री है। जो रेशो डिग्री का होगा वही बेटा खर्चे का होगा, और जो खर्चे का हुआ होगा वही डिग्री का होगा। <clears throat> दो अनुपात एक, two ratio one, two ratio one है कहीं ऑप्शन में, बी ऑप्शन इज राइट। जो रेशो परसेंटेज का होगा वही खर्चे का होगा, जो डिग्री का होगा वही खर्चे का होगा, और जो खर्चे का होगा वही डिग्री का होगा, वही बेटा डिग्री का होगा। क्लियर बेटा, आपको लाइक तो करना पड़ेगा, शेयर भी करना पड़ेगा। टू रेशो वन, पल्लवी करदम भी आ गई हैं, सुधा मिश्रा क्लियर, गीता देवी, गीता देवी आ गई हैं, two ratio one, two ratio one, Sanjana two ratio one, बिल्कुल सही संजना। अगला क्वेश्चन ध्यान दो, परिवार के द्वारा किया गया महीने का कुल खर्च बताएं। कुल खर्च, अब देखो ये पूरा 360 डिग्री है, सही है। 360 डिग्री में से कितने डिग्री बचत की है, 60 डिग्री, तो खर्चा कितना होगा, 300 डिग्री के बराबर, सही है ना। हमारा पूरा खर्चा, पूरे इनकम कितनी है, 360 डिग्री, जिसमें से हम 60 डिग्री हम बचा रहे हैं, तो कितना खर्च कर रहे होंगे, 300 डिग्री। इसका मतलब 60 डिग्री की वैल्यू हमें 8000 रुपए दे रखी है, 60 डिग्री की वैल्यू हमें 8000 रुपए दे रखी है, तो 300 डिग्री की वैल्यू क्या होगी, 300 डिग्री की वैल्यू क्या होगी, गुणा पांच, आठ पंजे चालीस, आठ पंजे चालीस, चालीस हजार, चालीस हजार आंसर।